हलो एवरिवन मैं हूँ समीर और आप देखरें टेके शुड़ू आज की इस वीडियो में मैं आपको डेल 3268 CPU में किस तरह ग्राफिक कार्ड इंस्टल कर सकते हैं उसके बारे में बताऊंगो तो आप वीडियो इन तक ज़रूर देखें चली जल्दे आज के अपने वीडियो ग्राफिक कार्ड इंस्टल कर लेते हैं लेकिन हमारे डेल 3268 एक स्माल CPU है और जो हमारा ग्राफिक कार्ड है जोटक GT710 ग्राफिक कार्ड इसका साइज हमारे CPU से बड़ा है जोटक GT710 में तीन connectivity ports होते हैं VGA, DVI-E और HDMI हमें ग्राफिक कार्ड पे से VGA port को अलग करकर निकालना होगा और अलग से इंस्टल करना होगा वो किस तरह करते हैं मैं आपको वीडियो में दिखाऊंगा आप वीडियो हिंट तक देखते रहे हैं और मेरे स्टेप्स को फालो करते जाएं करते हैं झाल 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 झाल